तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 66 में हमसे क्या पूछा गया है। A heating coil has a resistance of 200 ohm, at what rate will heat be produce in it when a current of 2.5 ampere flows through it. तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। एक यहाँ पे क्या है, heating coil है जिसका रेजिस्टेंस हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 200 Ω का गिवन है। हमें यहाँ पे क्या निकालना है, हीट निकालना है और हमें यहाँ पे करंट गिवन है कितना, 2.5 एम्पियर। हमें यहाँ पे निकालना क्या है, हीट निकालना है। तो जो हमारे यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी होगी वो किस में कन्वर्ट हो रही है, हीट में कन्वर्ट हो रही है। और इलेक्ट्रिकल एनर्जी का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता था, पावर मल्टीप्लाई टाइम होता था। टाइम हमें यहाँ पे नहीं गिवन है, पावर हमें यहाँ पे पता होना चाहिए। पावर का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस मल्टीप्लाई करंट होता है। पोटेंशियल डिफरेंस हमें यहाँ पे कितना गिवन है वो भी हमें यहाँ पे नहीं पता, वो भी निकालना पड़ेगा। वो हम किस फॉर्मूले से निकालेंगे, I equal to V upon R and V equal to हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर मल्टीप्लाई आई। तो आर हमारे यहाँ पे क्या है, रेजिस्टेंस है जो कि हमें कितना गिवन है, 200 Ω. करंट हमें यहाँ पे 2.5 एम्पियर गिवन है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा 400 एंड 500 हो जाएगा। तो 500 हमारा वोल्ट्स आ जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस। इसको हम यहाँ पे इसमें पुट कर देंगे 500 मल्टीप्लाई 2.5 एम्पियर। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा 1250 वॉट्स आ जाएगा। तो ये हमारे यहाँ पे पावर निकल के आ चुकी, टाइम हमें यहाँ पे नहीं पता तो टाइम हम यहाँ पे पर सेकंड का लेके चलेंगे। तो जो हमारे यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो जाएगी वो हमारे यहाँ पे कितनी हो जाएगी, 1250 जूल्स पर सेकंड आ जाएगी। कितनी आ जाएगी हमारे यहाँ पे, जूल्स पर सेकंड, क्योंकि इलेक्ट्रिकल एनर्जी की जो हमारे यहाँ पे यूनिट होती है वो हमारे यहाँ पे क्या होती है, जूल्स होती है। और ये हमारे यहाँ पे क्या है, पावर मल्टीप्लाई टाइम। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 1250 जूल्स पर सेकेंड। क्योंकि हमें यहाँ पे टाइम नहीं गिवन है तो हम यहाँ पे पर सेकंड का लेके चलेंगे। तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 1250 जूल्स पर सेकेंड। तो होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।